जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Gyan for exam में। आप लोगों के लिए जो bihar ssc CGL, BPSC दरोगा या किसी भी आने वाले एग्जाम के लिए, जिसके लिए एक डेली का प्रैक्टिस सेट शुरू किया गया था और अभी हम लोग कर रहे हैं जनरल साइंस। जनरल साइंस का इस वीडियो में आपको डेली 25 प्रश्नों का सेट दिया जाता है और जो प्रश्न दिए जाते हैं उससे संबंधित जितने भी इम्पोर्टेंट Fact होते हैं उसको हम लोग प्रश्नों के अंतर्गत ही उसका पोस्टमार्टम करते हैं। आज का ये सीरीज जो है सेट नंबर 4 होगा। इससे पहले ऑलरेडी 3 सेट अपलोड कर दिए गए हैं। अगर आपने वो नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाएंगे, प्रश्न कम Fact ज़्यादा से एक प्लेलिस्ट बना हुआ है, उस प्लेलिस्ट में आप पीछे के सभी सेट को देख लेंगे। साथ ही साथ आपको बता दूं कि इस वीडियो के अंतर्गत इस सेट में आपको टोटल 25 प्रश्न पूरे के पूरे साइंस के मिलेंगे, ठीक है। और आपको प्रीवियस यानी कि जो सेट वर्तमान में होता है उसके पीछे का सेट का आपको इसी वीडियो में एक रिवीजन भी करा दिया जाता है, जो कि आपके 25 से 30 मिनट की एक छोटी सी वीडियो होती है। आप वीडियो को पूरा देखा करें और जितने भी इंपॉर्टेंट Fact आपको बताया जाता है उसे आप अपने नोटबुक में नोट ज़रूर करेंगे और उसे ज़रूर देखा करेंगे। तो आइए चलिए शुरू करते हैं आज का इस सेट को। और शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ सबसे बड़ी काम कि आप अपने दोस्तों के साथ, अपने छोटे भाई बहनों के साथ इसे शेयर ज़रूर किया करें, क्योंकि बहुत ही इम्पॉर्टेंट आपको वीडियो होने वाला है। तो अब बढ़ते हैं आगे। जैसे देखिए यहाँ पर ये सेट है और सेट नंबर 3 आपका अपलोड कर दिया गया है, जो कि हम इस वीडियो के आखिरी में पुनः एक बार सिर्फ फास्ट रिवीजन कराएंगे। बाकी सीधे चलेंगे हम सेट नंबर 4 के पास और ये आपके लिए एक नया बैच शुरू हो गया है, आप चाहें तो हमारे साथ ज्वाइन कर सकते हैं इस नंबर पे ज़्यादा जानकारी लेकर के। अब हम लोग देखेंगे सेट नंबर 4। सेट नंबर 4 का जो पहला प्रश्न है, ये वीडियो आपको PDF जो है आप टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं या हमारे WhatsApp Group Join करके वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आइए देखिए सबसे पहला जो प्रश्न है कि भूप्रपट्टी में सर्वाधिक उपलब्ध अधातु कौन सा है। पेज में आपको लिखा हुआ क्वेश्चन मिलेगा, क्योंकि टाइप करने में टाइम ज़्यादा लगता है, इसलिए हम लोग पेज पर लिख करके ही करते, यानी कि ज़रूरत सिर्फ प्रश्न का है, टाइपिंग हो या लिखावट हो वो मायने नहीं रखना चाहिए। देखिए कहता है पहला प्रश्न कि भूप्रपट्टी पर सर्वाधिक उपलब्ध अधातु, ध्यान देंगे अधातु का बात कर रहा है, तो आंसर आपका हो जाता है सिलिकॉन। अगर हम बात करें भूप्रपट्टी यानी कि एक तरह से पृथ्वी, पृथ्वी पर सबसे अधिक उपलब्ध अधातु के अंतर्गत सिलिकॉन होता है। आपको यह भी पता होगा कि सिलिकॉन जो होता है ये हमारा कितने नंबर का पीरियोडिक टेबल के अंतर्गत आप सिलिकॉन को खोजेंगे तो सिलिकॉन आप हमें कमेंट में बताएंगे कि इसका परमाणु संख्या कितना होता है। और हम अगर हम अगर आपको बता दें तो आपका परमाणु संख्या 14 होता है सिलिकॉन का।
साथ ही साथ ध्यान रखेंगे कि सिलिकॉन का ही प्रयोग जो है हम ज़्यादातर आईसी चिप ये जो होता है आईसी चिप के अंतर्गत भी हम प्रयोग करते हैं। दूसरा देखेंगे, दूसरा प्रश्न कहता है कि सुसुप्तावस्था में मनुष्य का रक्तचाप क्या होगा, यानी कि सोई हुई अवस्था या जो शांत अवस्था होता है उसमें मनुष्य का रक्तचाप ब्लड प्रेशर क्या होता है। तो सोई हुई अवस्था में मनुष्य का ब्लड प्रेशर कम हो जाता है, यही आपको कहीं कहीं पर गिरता है लिखा हुआ मिलेगा। जब अगर आप ज़्यादा काम करेंगे, दौड़ेंगे, खेलेंगे, कूदेंगे, तब आपका रक्तचाप क्या होता है, बढ़ जाता है। अगर हम बात करें कि मनुष्य का जो रक्तदाब होता है, जिसे हम सिस्टोलिक और डायस्टोलिक प्रेशर के नाम से जानते हैं, वो 120/80 होता है। 120 को हम सिस्टोलिक कहते हैं, जबकि 80 को हम डायस्टोलिक कहते हैं। बात अगर आया है रक्त की, यानी कि ब्लड से, तो ब्लड जो है एक प्रकार का संयोजी ऊतक होता है जो हीमोग्लोबिन के कारण लाल होता है। रक्तदाब यानी कि ब्लड प्रेशर को मापने के लिए हम स्फिग्मोमैनोमीटर का प्रयोग करते हैं। रक्त की बात करें तो रक्त हमारे शरीर में 5 से 6 लीटर तक रहता है। और साथ ही साथ यह भी याद रखेंगे कि वह रुधिर वाहिनी जो फेफड़ा से हृदय तक रक्त को ले जाता है उसे हम पाल्मोनरी शिरा कहते हैं। प्रश्न को ध्यान से समझेंगे। अगर वैसी रुधिर वाहिनी जो फेफड़ा से हृदय तक रक्त को ले जाएगा वो पाल्मोनरी शिरा कहलाता है। और हृदय से शुद्ध रक्त को शरीर के अन्य भागों में ले जाने वाली जो होती है वह धमनी होता है। उम्मीद करेंगे ये सभी प्रश्न आप ज़रूर लिखे होंगे, सुने होंगे। अगर आपको थोड़ा सा फास्ट लगे तो आप वीडियो को आप स्लो कर लें या फिर पीछे बैक करके और फिर से दोबारा सुन लिया करेंगे। बहुत ही बेहतरीन आपको हर एक पॉइंट से आपको सब उससे रिलेटेड प्रश्न आपको जानने के लिए मिल जाएगा। तीसरा कहता है कि मांसपेशियों में मुख्यतः कौन सी प्रोटीन पाई जाती है। मांसपेशी में कौन सी प्रोटीन पाई जाती है, तो याद रखेंगे मांसपेशियों के अंतर्गत मायोसिन नाम का एक प्रोटीन पाया जाता है। अगर हम बात करें मायोसिन, तो मायोसिन जो है प्रोटीन, ये शरीर की मांसल जो मांस होता है उसको ताजगी प्रदान करता है, यानी कि वो ताज़ा रहता है। साथ ही साथ अगर हम बात करें मांसपेशी की, तो मानव शरीर में मांसपेशियों की संख्या टोटल छह सौ उनचालीस होता है, जिसमें से छह सौ उनचालीस में से 400 मांसपेशी जो होते हैं वो रेखित मांसपेशी के रूप में जाना जाता है। साथ ही साथ यह भी याद रखेंगे कि मानव शरीर की सबसे बड़ी मांसपेशी ग्लूटियस मैक्सिमस, क्या मानव शरीर की सबसे बड़ी मांसपेशी ग्लूटियस मैक्सिमस होता है। चलिए चौथा, अगर वीडियो पसंद आया है तो आप ज़रूर इसे शेयर किया करें, क्योंकि हम हर एक वीडियो में नहीं बोलते हैं, मगर आप कभी-कभी आप लोग देखते हैं कि आप शेयर नहीं करते, लाइक नहीं करते, तो थोड़ा सा मोटिवेशन डाउन हो जाता है। तो आप लोग इसके लिए आप वीडियो को शेयर किया करें, अपने लोगों तक पहुंचाएं, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका लाभ उठा सकें और मुझे भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिले आप लोगों के साथ बने रहने के लिए।
आइए चौथा प्रश्न है कि माना एक अणु में 9 इलेक्ट्रॉन, 9 प्रोटॉन और 10 न्यूट्रॉन है, तो आपको बताना है उसकी द्रव्यमान संख्या कितनी होगी। आपको पता होना चाहिए द्रव्यमान संख्या निकालने के लिए हम A बराबर P प्लस एन का फॉर्मूला प्रयोग करते हैं, यानी कि प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन को जोड़ करके हम द्रव्यमान संख्या निकालते हैं, यानी कि टोटल हमारा 19 हो जाएगा। इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या हमेशा बराबर ही होता है, तो यह भी याद रख लेंगे। अब यहाँ पर देखिए न्यूट्रॉन, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन तीनों की बात आई है। अगर हम बात करें इलेक्ट्रॉन की, तो इलेक्ट्रॉन का खोजकर्ता कौन है? जे जे थॉम्सन। बात करें प्रोटॉन की, तो इसका खोजकर्ता कौन है? रदरफोर्ड। कहीं कहीं पर आपको ग्लैडस्टीन भी दिखाई देगा। उसके बाद न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन की खोज कौन करता है? तो चैडविक करता है, है ना। इन्हीं सभी में एक और कंफ्यूजन करने के लिए एक शब्द होता है पोजिट्रॉन, ठीक है, पोजिट्रॉन। पोजिट्रॉन जो होता है इसका खोज एंडरसन के द्वारा किया गया था। तो ये इतना सभी पॉइंट को आप याद रखें। पांचवा प्रश्न है कि एक तत्व के समस्थानिकों के, यानी कि समस्थानिक का बात कर रहे हैं, यानी कि जिसका स्थान समान होता है, तो ध्यान रखेंगे एक तत्व के समस्थानिक में न्यूट्रॉन की संख्या भिन्न भिन्न जबकि प्रोटॉन की संख्या समान होता है। अब आपको कंफ्यूजन हुआ होगा, समस्थानिक हम उसको कहते हैं कि समस्थानिक में प्रोटॉन की संख्या समान होती है और समान परमाणु क्रमांक भी होता है, लेकिन भिन्न भिन्न परमाणु द्रव्यमान होता है। तो इतना पॉइंट आप याद रखेंगे। एक और पॉइंट होता है समभारिक। समभारिक के अंतर्गत क्या होता है कि उसका परमाणु द्रव्यमान जो होता है वो भिन्न होता है, लेकिन परमाणु सॉरी परमाणु द्रव्यमान समान होता है जबकि परमाणु क्रमांक भिन्न होता है, उसे हम समभारिक कहते हैं। सपोज डेट देखिए, ये है आपका सोडियम, एक एग्जाम्पल आपको दे रहे हैं। सोडियम का माना जाए नीचे में 11 और ऊपर में 22 है, और यहाँ पर भी 11 और यहाँ पर 22 है, तब आपको ये समझ में आएगा कि नीचे सॉरी ऊपर में 23 कर देते हैं, ठीक है। तो नीचे का ये जो क्रिया है ये स्थान है, यानी कि समस्थानिक है। जब हम इसी को हम 12 कर दें और इसको हम 22 कर दें, यानी कि ऊपर का जब बराबर हो जाएगा तो ऊपर समभारिक कहलाता है। थोड़ा सा और समझेंगे, आपको एक एग्जाम्पल के तौर पे बताते हैं। जैसे देखिए नीचे में हम 11 और 12 लिए, ऊपर में हम मान लीजिए 21 और 21 ले लिए, ठीक है। ये तो देखिए, हाँ ऊपर में लिए हम 21, यानी कि ऊपर मान लिया जाए आपके सर के ऊपर कोई वस्तु रखा जाए भारी, तो आपको क्या लगेगा, भार लगेगा, यानी कि भारी लगेगा, यानी कि आपको लगेगा कि मेरे सर पे कुछ रखा हुआ है। तो यहीं से आप रिलेट कीजिए कि सोडियम यानी कि किसी भी तत्व के ऊपर वाला जो संख्या समान रहे तो वो समभारिक कहलाता है। दूसरा समझिए, दूसरा, अगर हम इसको ग्यारह और इसको भी ग्यारह कर दें नीचे, यानी कि नीचे आप कहीं पर बैठते हैं, कुर्सी पर, टेबल पर, ज़मीन पर, तो वो क्या रहता है, स्थान जो होता है बराबर रहता है। यानी कि जब नीचे वाला दोनों समान रहता है तो वह स्थान बराबर होता है, तो उसे हम समस्थानिक कहते हैं। क्लियर है? उम्मीद करेंगे अब ये समभारिक और समस्थानिक समझ गए होंगे। छह नंबर देखेंगे, कास्टिक सोडा का रासायनिक नाम क्या है? तो कास्टिक सोडा का रासायनिक नाम होता है सोडियम हाइड्रोक्साइड, जिसे हम एन ए ओ एच के रूप में भी लिखते हैं, इसका सूत्र होता है, है ना। वही एक होता है बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा की बात करें तो बेकिंग सोडा को हम सोडियम बाइकार्बोनेट कहते हैं। सोडियम बाइकार्बोनेट जिसका सूत्र होता है N A H C O three, sodium bicarbonate का। फिर एक होता है सोडियम कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट जिसे हम धोवन सोडा कहते हैं, तो उसको भी आप याद रख लेंगे। अगला सातवां प्रश्न है कि तापमाप में पारा का प्रयोग क्यों किया जाता है? तो पारा यानी कि जो मरकरी होता है ये दीवार से जो कांच होता है उसमें चिपकता नहीं है, इस कारण से उसका प्रयोग हम तापमापी यानी कि थर्मामीटर में करते हैं। पारा की बात करें तो पारा का एक अयस्क होता है सीनेबार, पारा का अयस्क होता है सीनेबार जिसे हम एच जी एस के रूप में लिखते हैं। और पारा जो होता है पारदर्शक और उच्च तापमापी होता है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न है कि इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया है? बहुत ही बेहतरीन सवाल है, इसको स्टार मार्क करके याद रखेंगे कि इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार जेपी एकर्ट है। नॉर्मली हम लोग जो एक पढ़ते हैं कि कंप्यूटर के जनक कौन होते हैं, तो कंप्यूटर का जनक चार्ल्स बैबेज को कहा जाता है, जबकि इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का जनक जेपी एकर्ट को कहा जाता है। क्लियर। और भारत का जो है एक प्रथम कंप्यूटर हुआ करता था वो सिद्धार्थ होता है, जबकि भारत का प्रथम सुपर कंप्यूटर परम दस हजार होता है। कौन सा? भारत का प्रथम सुपर कंप्यूटर परम दस हजार, जबकि भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर सिद्धार्थ है। तो ये भी याद रखेंगे। नौ नंबर पॉइंट है कि टी स्केल पर किसका मापन किया जाता है। टी स्केल है, है ना, जिसे हम टी मापक भी कहते हैं। तो टी स्केल पर जो हम मापते हैं वो चक्रवात की शक्ति को मापते हैं। टी स्केल पर हम चक्रवात की शक्ति को मापते हैं। और वही अगर हम बात करें कि रिएक्टर स्केल होता है, तो रिएक्टर स्केल पर हम किसको मापेंगे? भूकंप को मापते हैं। ठीक है, जब एक, एक आता है बैरोमीटर, बैरोमीटर से हम वायु दाब या वायुमंडलीय दाब को भी हम मापते हैं। तो ये सभी पॉइंट आप याद रखेंगे। प्रश्न है दस नंबर कि कार्नेलाइट, कार्नेलाइट किसका अयस्क है? तो कार्नेलाइट जो होता है मुख्यतः मैग्नीशियम का अयस्क होता है। कार्नेलाइट मैग्नीशियम का अयस्क है। पिच ब्लेड जो कि यूरेनियम का भी अयस्क होता है, ये याद रखिएगा। कुछ और हम अयस्क की बात करें तो क्रोमियम का एक अयस्क होता है क्रोमाइट, निकेल का अयस्क होता है मिलेराइट, कोबाल्ट का अयस्क होता है स्मेल्टाइट, लेड का अयस्क होता है गैलेना। ये कुछ कुछ अयस्क आप याद रखें।
ग्यारह नंबर प्रश्न है कि आतिशबाजी में हरा रंग आपको पता होगा। आतिशबाजी यानी कि पटाखों में जो हरा रंग होता है वो बेरियम के कारण होता है। इस प्रश्न को हमने इसलिए शामिल किया और ये आसान प्रश्न हमने यहाँ पर लिखा कि हरा रंग और लाल रंग हर किसी को याद रहता है, है ना। बाकी और भी कुछ रंग हैं जो और किसी धातु के कारण होते हैं, आप उसे ज़रूर नोट कीजिएगा। देखिए कौन कौन सा, ध्यान से सुनेंगे और नोट करेंगे। हरा रंग तो हमने जाना बेरियम, एक होता है लाल रंग। रेड की बात करें तो लाल रंग स्ट्रांशियम के कारण होगा। एक होता है पीला यानी कि येलो, येलो रंग जो होता है वो होता है सोडियम के कारण। किसके कारण? सोडियम के कारण। उसके बाद हरा हमने जाना बेरियम के कारण। एक होता है चमकीला उजला यानी कि पूरा वाइट में, तो वो जो होता है मैग्नीशियम और एल्युमिनियम। चमकीला उजला किससे? मैग्नीशियम और एल्युमिनियम। एक चीज और याद रखेंगे, जो हरा होता है ग्रीन, ग्रीन रंग बेरियम के साथ साथ कॉपर से भी होता है। हरा रंग पटाखों में बेरियम के साथ साथ कॉपर से भी होता है यानी कि तांबा से भी होता है, इसे भी आप याद रखेंगे। लाल रंग स्ट्रांशियम के कारण, पीला रंग सोडियम के कारण, चमकीला उजला मैग्नीशियम और एल्युमिनियम के कारण, ग्रीन यानी कि हरा बेरियम और कॉपर के कारण। उम्मीद है आप इसे नोट किए होंगे। बारह नंबर, डायबिटीज रोग में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? डायबिटीज यानी कि मधुमेह, तो मधुमेह में जो है डायबिटीज के अंतर्गत अग्नाशय प्रभावित होता है। अगर हम बात करें अग्नाशय की, तो अग्नाशय जो है शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि होती है, जो कि एक तरह का मिश्रित ग्रंथि भी होती है, जो कि अंतःस्रावी और बाह्यस्रावी दोनों होता है। अग्नाशय से ही हम अगर बात करें तो अग्नाशय से एक रस निकलता है जिसे हम पैनक्रिएटिक जूस या अग्नाशयी रस कहते हैं। अग्नाशय रस जो होता है वो क्षारीय होता है, यानी कि इसका पीएच मान जो होता है 7.5 से 8.5 के बीच में होता है। हमने यहाँ पर कहा कि अग्नाशय शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है, तो आपको एक प्रश्न कमेंट में बताना है कि शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है, सबसे बड़ी ग्रंथि शरीर में कौन सा है, ये आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में देंगे और कमेंट आप ज़रूर दिया करें, जिससे कि आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और जिन भी दोस्तों के आपके जो पता नहीं रहेगा वो कमेंट में देख करके वो उस आंसर को जान पाएंगे। आइए आगे, किस विटामिन की कमी के कारण अतिसार, अतिसार के साथ त्वचा की सूजन तथा एक्जिमा होता है? विटामिन का नाम है, अतिसार हो रहा है, अतिसार होने के कारण त्वचा का सूजन और एक्जिमा हो जाता है। ये किससे? तो निकोटिनिक अम्ल से होता है। किससे होता है? निकोटिनिक अम्ल के कारण। अब आपको निकोटिनिक अम्ल या नियासिन या निकोटिनामाइड के नाम से जो जाना जाता है उस विटामिन को हम क्या कहते हैं? विटामिन बी थ्री के नाम से जानते हैं। अब ध्यान से सुनिएगा, विटामिन बी जो होता है, विटामिन बी के बहुत सारे कॉम्प्लेक्स होते हैं, ठीक है। तो वो कॉम्प्लेक्स का नाम, रासायनिक नाम याद रखिएगा, जैसे बी वन, बी वन का रासायनिक नाम थायमीन, बी टू का रासायनिक नाम हो जाता है आपका राइबोफ्लेविन, बी थ्री का रासायनिक नाम हो जाता है निकोटिनामाइड, क्या हो जाता है? निकोटिनामाइड या नियासिन। बी फाइव, फोर नहीं होता है, बी फाइव होता है, बी फाइव का हो जाता है पेंटोथेनिक अम्ल। उसके बाद एक होता है बी सेवन, कौन सा? बी सेवन। बी सेवन जो होता है, बी सेवन जो होता है इसे हम बायोटीन कहेंगे। क्या कहते हैं? बायोटीन कहते हैं बी सेवन को। एक होता है बी बारह, बी बारह जो होता है ये साइनोकोबालामिन के नाम से जाना जाता है। पुनः सुनेंगे, vitamin B one thiamine, B two riboflavin, B three nicotinamide या नियासिन, बी फाइव पेंटाथोनिक अम्ल, B six pyridoxine, B seven biotin, B बारह साइनोकोबालामिन। यही जो बी सेवन है इसे यही विटामिन एच भी कहा जाता है, तो इसे भी याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर चौदह नंबर प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसको हमने जानबूझ करके यहाँ पर शामिल किया क्योंकि ये प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं। कहता है जीवाणु जनित प्रमुख बीमारी कौन सा है? तो जीवाणु जनित बीमारी की हम बात करें तो यहाँ पर आपको हैजा, टाइफाइड, निमोनिया, डिप्थीरिया, लेप्रोसी यानी कि लकवा, ये सभी जो है आपको जीवाणु से होने वाला बीमारी है। अगर हम बात करें हैजा की, तो हैजा जो है विब्रियो कोलेरी नामक जीवाणु से होता है। टाइफाइड की बात करें तो यह साल्मोनेला टाइफी से होता है। उसके बाद निमोनिया की बात करें तो निमोनोकोकल यानी कि माइकोप्लाज्मा निमोने, निमोनिया किससे? माइकोप्लाज्मा निमोना के कारण होता है। डिप्थीरिया की बात करें तो डिप्थीरिया जो है कॉरीने बैक्टीरियम बैक्टीरिया के कारण होता है। डिप्थीरिया कॉरीने बैक्टीरियम बैक्टीरिया यानी कि जीवाणु के कारण होता है। और लेप्रोसी की बात करें तो माइकोबैक्टीरिया लेप्री, माइकोबैक्टीरिया लेप्री के कारण लेप्रोसी होता है। आगे बढ़िए, पंद्रह नंबर प्रश्न है कि मनुष्य के चर्म के रंग का कारण होता है। चर्म मतलब चमड़ा बोलते हैं, जो स्किन होता है वो। तो ये किसके कारण होता है? तो आपको पता होना चाहिए, मेलानिन के कारण होता है। यानी कि मेलानिन की अधिकता के कारण आपने काला गोरा ये सभी जो देखा होगा, तो वैसे व्यक्ति जो पूरा काला दिखाई दे उसमें मेलानिन की मात्रा अधिक होगी तो वो काला होगा। मेलानिन की मात्रा कम रहेगा तो उसका रंग गेहुआ यानी कि थोड़ा सा सफ़ेद दिखाई देगा, ठीक है। साथ ही साथ याद रखेंगे कि प्रोटीन्स का निर्माण पेप्टाइड बंधन से होता है, ये भी याद रखेंगे। आगे सोलह नंबर प्रश्न है कि नीले लिटमस वाले पानी से होकर अगर कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि CO2 गुजारी जा जाए तो परिणामी घोल का रंग क्या होगा। नीला लिटमस पत्र है, उसमें कार्बन डाइऑक्साइड डाला जाता है तो उसका रंग क्या होगा, तो वो लाल हो जाता है। वो क्या हिस्सा होगा, लाल हो जाएगा। ये इस तरह के प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं। अब देखिए यहाँ पर आया है CO2 और लाल रंग यानी कि नीला को लाल में बदल रहा है, ये ध्यान रखिए। तो जब नीला को लाल में बदल रहा है तो आपको ये दिमाग में आना चाहिए कि ये क्या है, अम्ल है या क्षार है। तो ध्यान रखेंगे जब नीला से लाल बदलता है तो अम्ल होता है, इसको याद रखेंगे। और जब लाल से नीला बदलता है तो क्षार होता है। प्रश्न हमारा सत्रह नंबर कि तेल में तैरती हुई एक वस्तु सदा क्या विस्थापित करेगा। बड़ा ही बेहतरीन सवाल है, याद रखेंगे। जब भी कोई वस्तु तेल में तैर रहा होता है तो तेल का भार जो होता है उसको विस्थापित करता है, यानी कि दूर भगाता है, फैलाता है। और ध्यान रखेंगे कि जिस वस्तु का घनत्व कम होता है वही उसके ऊपर तैरता है। मानव का पानी में तैरना या नहाव, नाव यानी कि जहाज का पानी में तैरना, ये सभी कम घनत्व के कारण होता है। साथ ही साथ यह भी याद रखेंगे कि पानी का घनत्व नमक मिलाने से बढ़ जाता है। क्या होता है? नमक मिलाने से पानी का घनत्व बढ़ जाता है। अगला है हमारा अठारह नंबर प्रश्न, कहता है कि फ्लेमिंग के दाएँ हाथ का नियम का प्रयोग किसकी दिशा का पता लगाने में किया जाता है। फ्लेमिंग का दाएँ हाथ का नियम है जो कि हमें बताता है प्रेरित धारा को। फ्लेमिंग का दाएँ हाथ का नियम प्रेरित धारा का पता लगाता है। और साथ ही साथ यह भी याद रखेंगे कि फ्लेमिंग के दाएँ हाथ के नियम के अनुसार यदि, ध्यान से सुनेंगे, फ्लेमिंग के दाएँ हाथ के नियम के अनुसार यदि धारावाही चालक को दाहिने हाथ में इस प्रकार पकड़ने की कल्पना करें कि अंगूठा, जो अंगूठा होता है वो चालक कहलाएगा और उसके बाद जो अंगूठा होता है वो प्रवाहित धारा को व्यक्त करेगा। उंगली का घुमाव जो होता है, उंगली जो घुमा हुआ रहता है वो चुंबकीय क्षेत्र को बताता है। तो इतना याद रखेंगे।
उन्नीसवा है कि किसने टीके का आविष्कार किया? टीका का आविष्कार कौन करेगा? तो एडवर्ड जेनर करेगा, ठीक है। और चेचक के टीका का आविष्कार किया था एडवर्ड जेनर ने। क्लियर। अगर हम कुछ और बात करें तो कॉलरा और टीबी यानी कि हैजा और टीबी के टीका की खोज कौन किया था? तो रॉबर्ट कोच ने किया था। रेबीज के टीका और दूध का पाश्चराइजेशन लुई पाश्चर ने किया था। मलेरिया शब्द का प्रयोग सबसे पहले मैकुलॉच ने किया था, जबकि जबकि मलेरिया परजीवी जो होती है उसका खोज रोनाल्ड रॉस ने किया था। आगे आइए, अगला जो प्रश्न है वो है बीस नंबर। बीस नंबर प्रश्न कहता है कि ट्रेडमिल टेस्ट कौन सी चिकित्सा से संबंधित है? तो ट्रेडमिल टेस्ट की अगर हम बात करें तो यही हृदय से संबंधित है, है ना। हृदय यानी कि जो रक्त संचरण की बात होती है उसके लिए ट्रेडमिल का हम प्रयोग करते हैं। आगे आइए, इक्कीस नंबर है कि यदि किसी पिंड का संवेग एन गुना, एन लिखा हुआ है, एन गुना कर दिया जाए तो उसकी गतिज ऊर्जा होगी। तो किसी भी पिंड का आप संवेग एन गुना कर देंगे तो उसकी गतिज ऊर्जा एन स्क्वायर गुना हो जाता है। अगर हम गतिज ऊर्जा की बात करें तो काइनेटिक एनर्जी बराबर होता है हाफ एम वी स्क्वायर, ये याद रख लेंगे। अगला प्रश्न है बाईस नंबर की ये कॉम्पैक्ट डिस्क यानी कि सीडी किस प्रकार की डाटा भंडारण पद्धति है? तो कॉम्पैक्ट डिस्क जो होता है एक प्रकार का ऑप्टिकल यानी कि प्रकाशिक डाटा भंडारित करता है। तेईस नंबर है कि जीवन रक्षक हार्मोन किस ग्रंथि से स्रावित होता है? बहुत ही बेहतरीन सवाल है। जीवन रक्षक हार्मोन जो है ये कहाँ से स्रावित होगा? तो एड्रीनल ग्रंथि से स्रावित होता है। किससे स्रावित होगा? एड्रीनल ग्रंथि से स्रावित होता है। अगर और हम बात करें तो जो एड्रीनल ग्रंथि है इसके अलावा एक होता है एड्रेनलिन। एड्रेनलिन हार्मोन जो इसी के अंतर्गत निकलता है उसे हम लड़ो और उड़ो हार्मोन के नाम से जानते हैं। चौबीस नंबर प्रश्न कहता है कि मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका कौन सा है? तो मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका तंत्रिका कोशिका होता है। कौन सा? तंत्रिका कोशिका होता है। जो तंत्रिका कोशिका कोशिका होता है नर्वस सिस्टम, वो मानव शरीर का सबसे बड़ा तंत्र होता है। यकृत जो कि मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है, तो इतना याद रखेंगे। अब आखिरी एक प्रश्न है, क्या है कि प्रकृति में यूरेनियम 235 की प्रतिशत मात्रा लगभग कितनी है? तो प्रकृति में यूरेनियम 235 की मात्रा लगभग 0.7 प्रतिशत है। आपको पता होगा कि यूरेनियम के दो समस्थानिक होते हैं। यूरेनियम के दो समस्थानिक, एक यूरेनियम 92 238, ठीक है, आ, इसको ब्लू कर देते हैं, कलर ज़्यादा दिखेगा।
यूरेनियम 238 और एक होता है यूरेनियम 235, है ना, दोनों का नीचे समान होता है 92। जो यूरेनियम 238 होता है, यूरेनियम 238 लगभग निन्यानवे दशमलव तीन प्रतिशत, जबकि यूरेनियम दो सौ पैंतीस जीरो दशमलव सात प्रतिशत होता है। और ये दोनों यूरेनियम का समस्थानिक है, इसका प्रयोग हम ईंधन के रूप में करते हैं। याद होगा कि अमेरिका में ने जो जापान पर बम गिराया था उसमें प्लूटोनियम और यूरेनियम का ही प्रयोग किया गया था। आगे बढ़ते हैं, ये हमारा पच्चीसवां प्रश्न था, यानी कि इस सेट का आखिरी प्रश्न था। अब जो है आपके लिए एक हमने प्रश्न यहाँ पर रखा है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना होता है और उसके बाद हम सेट नंबर तीन का रिवीजन करेंगे। तो पाँच मिनट और आपके लगेंगे रिवीजन करने में, और पूरी डिटेल के लिए आप daily one by one video को जरूर देखा करें। आपको आंसर देना है कि सबसे जटिल कार्बनिक पदार्थ कौन सा है। आंसर आप कमेंट बॉक्स में देंगे, PDF आप टेलीग्राम से डाउनलोड कर लेंगे या हमारे Whatsapp Group से डाउनलोड कर लेंगे। आपका ऑप्शन है प्रोटीन और वसा, तो आप बताएंगे। बाकी वीडियो को आप लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करेंगे। साथ ही साथ कम से कम अपने सभी दोस्तों और ग्रुप में ज़रूर शेयर करेंगे। आइए अब हम सेट नंबर तीन का एक फटाफट रिवीजन कर लेते हैं वन लाइनर बेस में। ठीक है, ये हमारा सेट नंबर तीन है। सेट नंबर तीन में जो हम लोग प्रश्न पढ़े थे जिसका डिटेल भी हम लोगों ने वीडियो में किया है, वो आप पिछले क्लास के वीडियो में देख लेंगे। सबसे पहला प्रश्न है कि लैंगरहैंस के द्वीप जो इंसुलिन का स्राव करता है स्थित होता है किसमें, तो अग्नाशय में। किस हार्मोन द्वारा हृदय स्पंदन तथा रुधिर दाब बढ़ जाता है, तो एड्रेनलिन में। हृदय स्पंदन और रुधिर दाब किसमें बढ़ता है, तो एड्रेनलिन हार्मोन से। बीसीजी का टीका नवजात शिशु को कितने दिन के भीतर लगाना चाहिए, तो लगभग छः महीना या 180 दिन के भीतर। फिर आता है कि यदि चंद्रमा पर बम विस्फोट हो तो उसकी आवाज़ पृथ्वी पर कितने समय बाद सुनाई देगा, तो चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं होने के कारण वहां पर सुनाई नहीं देगा। जल की कठोरता किसके कारण होता है, तो जल की कठोरता C A H C O three के होल ट्वाइज के कारण होता है। विषुवत रेखा पर दिन कितने घंटे का होता है, तो विषुवत रेखा पर दिन बारह घंटा का होता है। सातवां था कि पीतल एक मिश्र धातु है, जबकि वायु क्या है, तो वायु एक प्रकार का मिश्रण है। इंसुलिन की कमी के कारण कौन सा रोग होता है, तो इंसुलिन की कमी से मधुमेह रोग होता है। नौ नंबर प्रश्न था कि किस ताप पर एच टू ओ यानी कि जल का घनत्व अधिकतम होगा, तो पॉइंट याद रखिएगा जल का घनत्व उनचालीस दशमलव दो डिग्री फ़ारेनहाइट या चार डिग्री सेल्सियस में होता है जल का घनत्व अधिकतम। किस विद्युत चुम्बकीय तरंगों के तरंगदैर्ध्य सबसे अधिक होता है, तो सबसे ज़्यादा तरंगदैर्ध्य होता है अवरक्त किरण का। आंसू गैस का रासायनिक नाम क्या होता है, तो अल्फा क्लोरो एसीटोफिनॉन होता है। फिर है कि यदि किसी लेंस का आधा भाग काले कागज से ढक दिया जाए तो उसके द्वारा उत्पन्न प्रतिबिंब क्या होगा, तो प्रतिबिंब की चमक जो होगी वो कम जाती है।
कौन कौन से रंग प्राथमिक रंग होते हैं? हमने आपको प्राथमिक रंग, द्वितीयक रंग सभी बताया है वीडियो में, ठीक है, जो डिटेल वीडियो है उसमें। तो कौन कौन से रंग प्राथमिक रंग होते हैं? तो लाल, हरा, नीला। सूक्ष्मदर्शी यानी कि माइक्रोस्कोप का आविष्कार किसने किया? तो Z Johnson. Blue baby syndrome किसके कारण होता है? तो मिथोमोग्लोबिन के कारण, मिथोमोग्लोबिन के कारण ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है। सबसे जटिल कार्बनिक पदार्थ कौन होता है? तो प्रोटीन होता है। साबुन को जल में घोलने पर जल के पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो जब भी हम साबुन को जल में घोलेंगे तो उसके पृष्ठ तनाव घट जाता है। M G two P two O seven में पी की ऑक्सीकरण संख्या क्या है? तो पी की ऑक्सीकरण संख्या पाँच होता है। नाभिकीय रिएक्टर में न्यूट्रॉन को शोषित करने वाला तत्व कौन सा होता है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसे याद रखेंगे, कैडमियम होता है। नाभिकीय रिएक्टर में न्यूट्रॉन को शोषित करने वाला तत्व कैडमियम। प्राकृतिक रबर किसका बहुलक है? तो आइसोप्रीन का बहुलक है। अधिकांशतः ऋतु परिवर्तन किस मंडल में होता है? तो ऋतु परिवर्तन क्षोभ मंडल या ट्रोपोस्फेयर में होता है। यदि लाल फूल को हरे शीशे में देखा जाए तो कैसा दिखेगा? तो काला दिखता। माइकलसन मोर्ले प्रयोग, माइकलसन मोर्ले प्रयोग किसका आधार है? तो ईथर परिकल्पना के पतन का आधार था। डीएनए में प्यूरीन क्षार क्या है? तो डीएनए में प्यूरीन क्षार एडेनिन और गुआनिन होता है। और पच्चीसवां और आखिरी प्रश्न था सेट थ्री का कि ओजोन परत के क्षरण को रोकने वाला अंतर्राष्ट्रीय संधि कौन है? तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, जो कि उन्नीस सौ सत्तासी में हुआ था, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल उन्नीस सौ सत्तासी में। सेट नंबर तीन का भी आपको यहाँ पर आंसर आप दे सकते हैं कि रामसर संधि कब हुआ था, उन्नीस सौ पचहत्तर या उन्नीस सौ इकहत्तर। आप कमेंट में आंसर ज़रूर दें। आप इन सभी चीज़ों को ज़रूर फॉलो करें, क्योंकि मुझे बार बार बोलना अच्छा नहीं लगता है एक ही चीज़ को, ठीक है। तो आप हमारी बातों को समझते हुए आप इन सभी चीज़ों पर ध्यान ज़रूर दें। और ये आपका क्लास जो है डिस्कशन, ग्रुप डिस्कशन वो शुरू हो गया है, मात्र निन्यानवे रुपया प्रति महीना या फिर आप तीन महीना दो सौ उनचास में ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी आपको भी ज़्यादा डिटेल आपका ये कैर जो डेट है और टाइम है वो आप यहाँ से देख लेंगे। साथ ही साथ आप पेमेंट करने के लिए इन सभी प्रोसेस को ज़रूर अपनाएं। गूगल पे, फ़ोन पे से आप पेमेंट कर सकते हैं। आप अपना स्क्रीनशॉट हमें व्हाट्सअप करेंगे, इस नंबर पे आप अधिक जानकारी ले सकते हैं। बैच भले दस तारीख से शुरू हुआ है, यानी कि आप जब ज्वाइन करेंगे उसके बाद से आपका वो कंटिन्यू चलता रहेगा और चलता रहता है, तो आप जल्द से जल्द ज्वाइन करें, ठीक है। बाकी मिलते हैं अब अगले वीडियो में। साथ ही साथ आप लोग हमें ये कमेंट करके बताएंगे कि अगला जो है किस टॉपिक पे वीडियो लेकर आए, हिस्ट्री, पॉलिटी या ज्योग्राफी। ये तीन पॉइंट हम आपको दे रहे हैं, इसका आप पच्चीस पच्चीस का सेट किसका चाहेंगे आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। आज के लिए हमें दीजिए इजाज़त। अभी के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।